गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं आपकी नीलम मिस, मैं स्टैंडर्ड फाइव में हिंदी ग्रामर पढ़ाती हूँ और Sanskrit भी, ठीक है। तो हम लोगों ने Sanskrit में फर्स्ट चैप्टर बुक में क्वेश्चन आंसर कर लिया था, अब हम लोग कॉपी में करेंगे, ठीक है। तो कैसे लिखिएगा कॉपी में, देखिए। पहले तो सबसे पहले आप डेट दीजिएगा, फिर लिखिएगा प्रथम पाठ Sanskrit वर्णमाला आपका चैप्टर का नाम है फर्स्ट का, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन लिखिएगा, वर्णमाला किसे कहते हैं, ठीक है। उत्तर, वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं, ठीक। सेकंड नंबर, Sanskrit वर्णमाला में कितने स्वर हैं? उत्तर लिखिएगा, Sanskrit वर्णमाला में तेरह स्वर हैं, ठीक है। कितने स्वर हैं? तेरह स्वर हैं, ठीक है। फिर लिखिएगा थ्री नंबर, Sanskrit वर्णमाला में कितने व्यंजन हैं? उत्तर लिखिएगा, Sanskrit वर्णमाला में तैतीस व्यंजन हैं, ठीक है। फोर नंबर लिखिएगा, स्वर वर्ण किसे कहते हैं? ठीक है। उत्तर लिखिएगा, जिन वर्णों को बोलते समय किसी दूसरे वर्ण की सहायता न लेनी पड़े उन्हें स्वर वर्ण कहते हैं, जैसे अ, आ, ठीक है, आदि। फाइव नंबर, व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं? ठीक है। उत्तर लिखिएगा, जिन वर्णों को बोलते समय स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है, ठीक है, उन्हें व्यंजन वर्ण कहते हैं, जैसे क प्लस अ क्या हो जाएगा? क, ठीक है। फाइव नंबर तक हो गया। देखिएगा यहाँ पे सिक्स नंबर है, अयोगवाह किसे कहते हैं? ठीक है, अयोगवाह किसे कहते हैं? सिक्स नंबर, उत्तर, जो वर्ण न तो स्वर है और न ही व्यंजन उन्हें अयोगवाह कहते हैं, ठीक है। जैसे फर्स्ट नंबर है अनुस्वार, ठीक है, जब हम लोग अंग बोलते हैं, ठीक है। दूसरा है विसर्ग, जो हम लोग बोलते हैं आह, ठीक है। सेवन नंबर, संयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं? Sanskrit वर्णमाला में कितने संयुक्त व्यंजन हैं? उत्तर लिखिएगा, जब दो व्यंजनों को मिलाकर मिलाकर एक कर दिया जाता है तो उसे संयुक्त व्यंजन कहते हैं। ठीक है? Sanskrit वर्णमाला में तीन संयुक्त व्यंजन है। पहला है क में हलंत दीजिएगा, फिर प्लस स में हलंत, प्लस अ तो क्या हो जाएगा छ। फिर दूसरा नंबर त में हलंत, फिर र र में हलंत, फिर प्लस अ, क्या हो जाएगा त्र। फिर थ्री नंबर में ज में हलंत, प्लस ई में हलंत, फिर प्लस अ, क्या हो जाएगा ज्ञ। ठीक है, तो आप लोग ये नोट्स कंप्लीट कर लीजिएगा बढ़िया से, फिर हम लोग आगे अगले वीडियो में पढ़ेंगे।